अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड्स, आप कई बार बनाए होंगे चना दाल पकोड़ा, लेकिन आज kabuli Chana और चना दाल पकोड़ा बनाना सिखाऊंगी। ये बहुत ही मज़ेदार, बहुत ही सॉफ्ट, बहुत ही टेस्टी बनता है। ज़रूर इस Ramzan में ट्राई कर सकते हैं या कभी भी मन करे तो बना सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर kabuli Chana को भिगो कर ले लेना है। छः से सात घंटा भिगो सकते हैं या ओवरनाइट भिगो सकते हैं। यहाँ पर हम धनिया पत्ता लिए हैं, हरी मिर्ची, प्याज लिए हैं। तो फिर ग्राइंडर के जार में सभी चने को डाल देंगे। मतलब जितना आपका अरेंज होगा थोड़ा सा छोड़ेंगे ताकि ग्राइंड हो सके। यहाँ पर धनिया पत्ता डाल देंगे और हरी मिर्ची अपने तीखे के हिसाब से डालिएगा, हम चार डाले थे। और यहाँ पर प्याज डाल रही हूँ दो, और यहाँ पर नमक और अजवाइन, जीरा पाउडर और यहाँ पर धनिया पाउडर और टू पिंच खाने का सोडा डाल रही हूँ, या फिर बेकिंग पाउडर डाल सकते हैं या फिर स्किप भी कर सकते हैं। और यहाँ पर वन टीस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट, यहाँ पर कसूरी मेथी वन टेबल स्पून डाल सकते हैं। और यहाँ पर नींबू का रस हाफ डाल रही हूँ। और इसको ग्राइंडर का जार बंद, मतलब ढक्कन बंद करके इसको पीस लेना है। दरदरा सा पेस्ट बनाना है, बहुत ज़्यादा फाइन पेस्ट नहीं बनाना है। इस तरीके से देख सकते हैं, बहुत ही कम पानी देकर पीस सकते हैं। यहाँ पर हम पेड़ लगाए हुए हैं कड़ी पत्ता का, तो पत्ता ले लेंगे। यहाँ पर देख सकते हैं हम हाफ बना लिए थे, पिछली वीडियो में दिखाए थे। और हाफ का यहाँ पर प्याज और चना दाल थोड़ा सा डाली हूँ और कड़ी पत्ता डाली हूँ और थोड़ा सा जीरा, साबुत जीरा और मिर्ची पाउडर और थोड़ा सा नमक डालिएगा। नमक अपने अंदाज से डालिएगा क्योंकि हम नमक डाले थे कल। इस तरीके से मिक्स करके थोड़ा छोटा छोटा पकौड़ी का शेप दे सकते हैं तेल गरम करके। और एक साइड का लाल होने के बाद पलटिएगा, वरना ये सॉफ्ट होता है, टूट सकता है। इसी वजह से गोल्डन कलर हो जाने के बाद इसको निकाल लीजिएगा इस तरीके से। प्याज दाल वो बहुत टेस्टी लगता है, ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। सिंपल रेसिपी है, उम्मीद करती हूँ आप सबको पसंद आएगा kabuli Chana पकौड़ी। तो ट्राई कीजिए, एंजॉय कीजिए अपनी फैमिली के साथ। बस आज का वीडियो बहुत छोटा सा है, बस एक ही रेसिपी शेयर कर पा रही हूँ। आजकल अफान बाबू रो रहे हैं इसलिए शेयर नहीं कर पा रही हूँ। कल इंशाअल्लाह चिकन पकौड़े की रेसिपी शेयर करूँगी। तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक शेयर कीजिएगा। Thank you, अल्लाह हाफिज़।